हेलो स्टूडेंट्स, गुड इवनिंग। मैं Suman YouTube channel IndiaOldDays पे आपका एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में गुप्तों का ग्राम एवं उनका न्याय प्रशासन के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे, ठीक है। तो ये सब बताने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन दबाएँ ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले और आप इतिहास विषय से संबंधित जानकारी प्राप्त कर सकें। <coughs> सॉरी। तो देखिएगा, गुप्तों के बारे में हमने पहले भी काफ़ी कुछ पढ़ा है, तो आप प्लेलिस्ट में जाके गुप्तों के बारे में इंफॉर्मेशन वहाँ से ले सकते हैं, सुन सकते हैं, ठीक है। जैसे कि गुप्तों से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य हैं, गुप्तों का शासनकाल कैसा था, उनकी प्रांतीय शासन व्यवस्था कैसी थी, गुप्त काल में जो संस्कृति है वो कैसी थी, मंदिर कैसे थे, इन सब के बारे में हमने काफ़ी कुछ पढ़ा दिया है। तो देखिएगा, पढ़ते हैं गुप्तों का ग्राम एवं न्याय प्रशासन कैसा था। गुप्तों की ग्राम शासन व्यवस्था कैसी थी? ग्राम शासन की सबसे छोटी इकाई होती थी जिसका प्रशासन ग्राम सभा द्वारा चलाया जाता था, ठीक है। ग्राम सभा को मध्य भारत में पंचमंडली तथा बिहार में ग्राम जनपद कहा जाता था। ग्राम सभा के कार्य। ग्राम सभा सरकार के सभी कार्यों को करती थी। वह ग्राम की सुरक्षा की व्यवस्था करती थी, निर्माण कार्य करती तथा राजस्व एकत्रित कर राजकीय कोष में जमा करती थी। दामो दामोदरपुर से प्राप्त तीसरे ताम्रपत्र में ग्राम सभा के कुछ पदाधिकारियों के नाम इस प्रकार मिलते हैं: महत्तर, कुटुम्बिन, ग्रामिक और अष्टकुलाधिकारी, ठीक है। गुप्तकाल में देखिएगा न्याय प्रशासन कैसा था। तो गुप्तकाल की समकालीन स्मृतियों जैसे कि नारद स्मृति है, बृहस्पति स्मृति है, इनसे पता चलता है कि गुप्त युग में न्याय व्यवस्था अत्यधिक विकसित थी। गुप्त युग में प्रथम बार दीवानी तथा फौजदारी अपराधों से संबंधित कानूनों की व्याख्या प्रस्तुत की गई। उत्तराधिकार संबंधी स्पष्ट एवं विशद कानूनों का निर्माण भी किया गया। सम्राट देश का सर्वोच्च न्यायाधीश होता था। वह सभी प्रकार के मामलों के सुनवाई की अंतिम अदालत था। सम्राट के अलावा एक मुख्य न्यायाधीश होता था तथा अन्य अनेक न्यायाधीश होते थे जो साम्राज्य के विभिन्न भागों में स्थित अनेक न्यायालयों में न्याय संबंधी कार्यों को देखते थे। व्यापारियों तथा व्यवसायियों की श्रेणियों के अपने अलग न्यायालय होते थे जो अपने सदस्यों के विवादों का निपटारा करते थे। स्मृति ग्रंथों में पूग तथा कुल नामक संस्थाओं का भी उल्लेख मिलता है जो अपने सदस्यों के विवादों का फैसला करती थी। पूग नगर में रहने वाली विभिन्न जातियों की समिति होती थी, जबकि कुल समान परिवार के सदस्यों की समिति होती थी।
इन सभी को राज्य की ओर से मान्यता मिली हुई थी। तो पूग पूग क्या होता था? पूग है वह नगर में रहने वाली विभिन्न जातियों की समिति होती थी और कुल कुल है वह समान परिवार के सदस्यों की समिति होती थी। ठीक है। ग्रामों में न्याय का कार्य ग्राम पंचायतें किया करती थी। पेशेवर वकीलों का अस्तित्व नहीं था। न्यायालयों में प्रमाण भी लिया जाता था। जहाँ कोई प्रमाण नहीं मिलता था, वहाँ अग्नि, जल, विष, तुला आदि के द्वारा दिव्य परीक्षाएँ ली जाती थी। गुप्तकालीन अभिलेखों में न्यायाधीशों को महादंडनायक, दंडनायक, सर्वदंडनायक आदि कहा गया है। नालंदा तथा वैशाली से कुछ न्यायालयों की मुद्राएँ भी मिलती हैं, जिनके ऊपर न्यायाधिकरण, धर्माधिकरण तथा धर्म शासनाधिकरण अंकित हैं। फाहियान के विवरण से पता चलता है कि दंड विधान अत्यंत कोमल था, मृत्युदंड नहीं दिया जाता था और न ही शारीरिक यातनाएँ मिलती थी। सम्राट स्कंदगुप्त के जूनागढ़ लेख से भी पता चलता है कि उस काल में दंडों के द्वारा अत्यधिक पीड़ा नहीं पहुंचाई जाती थी। मृच्छकटिकम से पता चलता है कि चारुदत्त को हत्यारा सिद्ध हो जाने पर भी मृत्युदंड नहीं दिया गया था। अपराधों में सामान्यतः आर्थिक जुर्माने के जुर्माने लिए जाते थे। बार बार राजद्रोह का अपराध करने वाले व्यक्ति का दाहिना हाथ काट लिया जाता था। अन्य दंड मौर्य युग की अपेक्षा मृदु थे। कुछ मामलों जैसे पशुओं को नष्ट करना आदि में जहाँ कौटिल्य मृत्युदंड का विधान करता है, वहाँ गुप्तकालीन स्मृतियाँ मात्र प्रताड़ित करने का विधान प्रस्तुत करती हैं। इस प्रकार गुप्त सम्राटों ने प्राचीन भारतीय दंड विधान को उदार एवं मृदु बनाने का प्रयास किया था। जब हम इस देश में जासूसी तथा अपराधों के लिए कठोर दंडों की प्राचीन परंपरा का स्मरण करते हैं तो हमें ये मानने के लिए बाध्य होना पड़ता है कि गुप्तों के प्रशासन ने प्राचीन भारतीय दंड विधान में मानवीय सुधार के एक नए युग का सूत्रपात किया था। ठीक है, तो ये था गुप्तों का ग्राम शासन व्यवस्था और न्याय शासन न्याय शासन व्यवस्था। आगे हम आपको इसी प्रकार से और भी वीडियो दिखाएंगे, तो बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।